Hello friends, welcome to my channel. आज के इस वीडियो में हम गयासुद्दीन बलबन के बारे में पढ़ेंगे। ये एग्ज़ाम्स में बहुत तरह से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं गयासुद्दीन बलबन के बारे में। तो पहला क्वेश्चन ये हो सकता है कि दिल्ली सल्तनत के संबंध में बलबन के योगदान का मूल्यांकन कीजिए। दूसरा, सुल्तान बलबन के मुख्य कार्यों और उपलब्धियों का मूल्यांकन कीजिए। तीसरा, बलबन की उपलब्धियों का वर्णन कीजिए। चौथा, बलबन कौन था और दिल्ली सल्तनत के संगठन में उसका क्या योगदान था, स्पष्ट कीजिए। बलबन के राजस्व सिद्धांत का मूल्यांकन कीजिए। बलबन के शासन प्रबंध का संक्षिप्त वर्णन कीजिए। बलबन ने एक कठोर शासक के रूप में रक्त और लौह नीति का अनुसरण किया, इस कथन की विवेचना कीजिए। गुलाम वंश के महान शासक के रूप में बलबन के कार्यों का मूल्यांकन कीजिए। बलबन के चरित्र और उपलब्धियों का मूल्यांकन कीजिए। चालीस सरदारों के गुट को नष्ट करने के लिए बलबन ने क्या प्रयत्न किया और उसे कहाँ तक सफलता मिली, ये स्पष्ट कीजिए। बलबन के शासन संबंधी सिद्धांतों का विवरण दीजिए। गयासुद्दीन बलबन 1265 से 1287 ईस्वी तक की ये बात है। इसकी भूमिका में आप लिख सकते हैं, ये दस सौ क्वेश्चन के आंसर आप इससे दे सकते हैं। और अगर आप इस चैनल पर नए हों तो subscribe कर लीजिए। गयासुद्दीन बलबन के जन्म के बारे में कुछ पता नहीं लगता, लेकिन संभवतः जैसा कि डॉक्टर ए एल श्रीवास्तव ने लिखा है, वो इल्तुतमिश की भांति इल्बारी तुर्क था। वो बचपन में मंगोलों के द्वारा पकड़ा गया और उन्होंने उसे बगदाद ले जाकर गुलाम के रूप में बेच दिया। उसे ख्वाजा जमालुद्दीन बसरी नामक एक व्यक्ति ने खरीदा, जो उसे 1232 से 1233 ईस्वी में गुजरात के मार्ग से दिल्ली लाया था। इल्तुतमिश ने 1233 ईस्वी में ग्वालियर की विजय के पश्चात उसे खरीदा। इल्तुतमिश उसकी योग्यता से प्रभावित हुआ और कुछ समय बाद उसे खास इदार का पद प्राप्त हो गया। जब वजीर मुहाजबुद्दीन और तुर्की सरदारों में झगड़ा हुआ और मुहाजिबुद्दीन को हटाकर अबू बक्र को वजीर बनाया गया, तब बलबन को अमीर ए हाजिब का पद प्राप्त हुआ। वजीर अबू बक्र बहुत सरल प्रकृति का व्यक्ति था और नाइब के पद पर किसी व्यक्ति को नियुक्त नहीं किया गया था। इस कारण बलबन को अमीर ए हाजिब के पद की दृष्टि से अपनी शक्ति को दृढ़ करने का अवसर मिल गया।
बलबन ने तुर्की सरदारों को ध्यान पारस्परिक झगड़ों की ओर से हटाकर राजपूतों और मंगोलों की ओर आकृष्ट किया। धीरे धीरे राज्य की शक्ति अपने हाथों में केंद्रित कर ली। मजूद शाह को सिंहासन से हटाकर नासिरुद्दीन मोहम्मद को सुल्तान बनाने में यो, मुख्य योगदान बलबन का रहा। इस कारण नासिरुद्दीन ने स्वेच्छा से राज्य की संपूर्ण शक्ति बलबन के हाथों में सौंप दी। अगस्त बारह सौ ट्वेल्व फोर्टी नाइन ईस्वी में बलबन ने अपनी पुत्री का विवाह सुल्तान नासिरुद्दीन से कर दिया। इस अवसर पर उसे उलुग खां की उपाधि और नाइब इमालिकात का पद दिया गया। इस प्रकार शासन के संपूर्ण अधिकार कानूनी तौर पर उसे दे दिए गए। बलबन ने अपनी संबंधियों को महत्वपूर्ण पद प्रदान किया और खुद राज्य का वास्तविक शासक बन गया। बलबन की शीघ्र उन्नति से कई सरदार उससे ईर्ष्या करने लगे, जिनमें कुछ ऐसे तुर्की सरदार भी सम्मिलित थे जो अपने में से ही एक साधारण सरदार की श्रेष्ठतम पदोन्नति और सत्ता से असंतुष्ट हो गए। रायहान के नेतृत्व में संगठित होकर बलबन का विरोध किया, जिसके कारण बलबन को उसके पद से हटा दिया गया और रायहान ने वकीलदार के पद के रूप में प्रायः एक वर्ष तक शासन सत्ता का उपभोग किया, लेकिन रायहान के शासन से तुर्की सरदार संतुष्ट नहीं रह सके और उन्होंने फिर से बलबन के नेतृत्व में संगठित होकर रायहान का विरोध किया। रायहान को उसके पद से हटा दिया गया और बलबन फिर से नायब बन गया। उसके बाद सुल्तान नासिरुद्दीन के अंतिम समय तक बलबन का शासन पूर्ण प्रभुत्व रहा। धीरे धीरे उसने अपने सहयोगी और समर्थक तुर्की सरदारों की शक्ति को भी दुर्बल बना दिया। जब नासिरुद्दीन की मृत्यु के बाद वो स्वयं सुल्तान बना तो उस समय कोई भी सरदार उसका विरोध करने की स्थिति में नहीं था। इस प्रकार धीरे धीरे अपनी योग्यता कुशलता से बलबन अपनी साधारण स्थिति से उठकर तुर्की सरदारों में श्रेष्ठ नहीं हो गया, बल्कि बारह सौ पैंसठ ईस्वी में सुल्तान बन गया। अब उसकी कठिनाइयाँ क्या क्या आई? तो बलबन ने नासिरुद्दीन महमूद के समय प्रायः बीस वर्ष तक शासन किया था, लेकिन फिर भी सुल्तान बनने पर उसके सम्मुख कई कठिनाइयाँ थीं। सबसे पहले कठिनाई सुल्तान की प्रतिष्ठा का नष्ट हो जाना था।
इल्तुतमिश की मृत्यु के बाद एक के बाद एक दुर्बल सुल्तानों के कारण सुल्तान का सम्मान नष्ट हो गया था। तुर्की गुलाम सरदारों और बाद के समय में स्वयं बलबन ने भी सुल्तान की शक्ति और सम्मान को नष्ट करने में योगदान दिया था। इस कारण जिन साधनों और तरीकों का प्रयोग बलबन ने अपनी शक्ति के निर्माण के लिए किया था, उन्हीं को अब अपनी शक्ति की रक्षा के लिए नष्ट करना जरूरी हो गया। तुर्की सरदारों की शक्ति और प्रभाव को नष्ट करना और साधारण में जनसाधारण में सुल्तान के प्रति भय और सम्मान की भावना जागृत करना बलबन की प्रथम कठिनाई थी। बलबन की दूसरी प्रमुख कठिनाई दिल्ली सल्तनत की सुरक्षा और उसके संगठन था। उसकी कई कठिनाइयाँ इन सबसे संबंधित थी। यद्यपि बलबन के समय में मंगोलों के द्वारा भारत की विजय का भय नहीं था, लेकिन मंगोल आक्रमणों से अपनी उत्तर पश्चिम की सीमाओं की सुरक्षा करना बलबन की एक प्रमुख कठिनाई थी। उत्तर पश्चिम पंजाब का संपूर्ण प्रदेश मंगोलों के हाथ में चला गया था। मंगोल भारत में और भी अधिक प्रवेश नहीं कर सका, वो बलबन की एक प्रमुख चिंता थी। बंगाल नासिरुद्दीन के अंतिम समय में स्वतंत्र हो गया था। अन्य सूबे इस उदाहरण को अपने सम्मुख नहीं रखें और बंगाल भी दिल्ली सल्तनत का भाग बना, ये बलबन के लिए आवश्यक था। फिर बलबन के कार्य देखें तो बलबन का राजत्व सिद्धांत और सुल्तान की प्रतिष्ठा का स्थापना करना प्रमुख कार्य था। और भी बहुत सारे कार्य थे, जैसे कि तुर्की सरदारों और चालीस गुलाम सरदारों के बल की समाप्ति करना, फिर उसके बाद से सेना का संगठन करना, शासन और गुप्तचर विभाग का संगठन करना, ये सारा काम उसके लिए था। विद्रोह का दमन और शांति व्यवस्था बनाए रखना, बंगाल की विजय करना और तो और मंगोल पर आक्रमण करना भी उसका प्रमुख कार्य था। मंगोल आक्रमण का भय बलबन के लिए सम्मुख सर्वदा रहा। इसी कारण बलबन राज्य विस्तार की नीति अपनाने में समर्थ नहीं हुआ। फिर बलबन की मृत्यु, वो काफ़ी ये सारे चक्करों में बहुत सा ज़्यादा वृद्ध हो चुका था। शाहजादा मोहम्मद की मृत्यु ने उसको बहुत दुखी कर दिया। बलबन की संपूर्ण आशाएँ उस पर केंद्रित थीं। उसका दूसरा पुत्र बुगराखा विलासी और आराम पसंद था। उससे बलबन को अपने देश की सुरक्षा की आशा नहीं थी। बलबन बीमार हो गया और उस समय उसने बुगराखा को बंगाल से बुला लिया।
उसका आशय उसको अपना उत्तराधिकारी नियुक्त करने का था, लेकिन बुगरा खान ने बंगाल के आराम पसंद और स्वतंत्र जीवन को अधिक पसंद किया और चुपके से बंगाल वापस चला गया। बलबन ने अपने बड़े पुत्र महमूद के पुत्र कैखुसरो को अपना उत्तराधिकारी चुना और कुछ समय बाद 1287 ईस्वी के मध्य उसकी मृत्यु हो गई। बलबन का राजतंत्र का सिद्धांत। गयासुद्दीन बलबन एक निरंकुश शासक था। उसने सिंहासन के विरुद्ध समस्त विरोध का दमन करके निरंकुश राजतंत्र स्थापित किया। वो स्वयं को पौराणिक तुर्की वीर नायक अफरासियाब का वंशज मानता था और उसने राजतंत्र के चारों ओर श्रेष्ठता का प्रभाव मंडल बनाने का प्रयास किया। उसने सुल्तान के पद के लिए दैविक स्वीकृति का दावा किया और राज्य पर अपने नियंत्रण को सुदृढ़ करने के लिए अपनी जनता की धार्मिक भावनाओं को पूर्ण रूप से शोषण किया। बगदाद का खलीफा अब नहीं था, लेकिन बलबन सिक्कों पर उसका नाम उत्कीर्ण करवाता रहा, जिससे उसको अपने सहधर्मियों का खलीफा नासिर अमीर उल मोमिन के सर्वाधिक विश्वसनीय व्यक्ति के रूप में निर्विवाद समर्पण और निष्ठा मिल जाए। बलबन का राजतंत्र का सिद्धांत इंग्लैंड के ट्यूडर और स्टुअर्ट राजाओं के तथाकथित राजाओं के दैविक अधिकार के अनुरूप ही था। फिर बलबन का यहाँ पर और भी मतलब उच्च वर्ग में जन्म जन्म लेने वाला, निम्न वर्ग में जन्म लेने वालों के मध्य भेदभाव किया। उच्च वर्ग के व्यक्तियों के साथ जातिगत आधार पर असमान व्यवहार किया जाता था। बलबन खुद एक निष्ठावान धार्मिक व्यक्ति के रूप में कार्य करता था। उसने चालीस का समापन किया। फिर उसके बाद बलबन ने कई कई शमसी कुलीन के प्रति प्रबल अपेक्षाकृत अधिक कठोर दृष्टिकोण रखा। बलबन ने अपने समस्त राज्य में समाचार लेखकों और गुप्तचरों का जाल बिछा दिया। बंगाल में विद्रोह का दमन किया 1279 और 81 तक की ये बात है, जब 1279 में बलबन के लिए संकट का वर्ष था, वो रोगग्रस्त बिस्तर पर था और जीवित रहने की कोई आशा दृष्टिगत नहीं होती थी। इसी समय मंगोलों ने उत्तर पश्चिमी सीमा पर भीषण आक्रमण किया। राजकुमार मोहम्मद के नेतृत्व में राज की सेना उसके साथ घातक सशस्त्र संघर्ष में व्यस्त थी। फिर इसी तरह गंगा नदी घाटी के इक़्तिदारों ने दो लाख से अधिक अतिरिक्त सैनिकों की आपूर्ति की और सैनिक और रसद के आवागमन की सुविधा के लिए गंगा नदी में सहस्त्रों नौकाओं का प्रयोग किया गया।
बलबन के द्वितीय पुत्र बुगरा खां को सुल्तान की कठोर चेतावनी के साथ कि यदि उसने कभी दिल्ली के विरुद्ध विद्रोह किया तो उसकी भी वही नियति होगी, बंगाल का सूबेदार नियुक्त किया गया। राजकुमार बलबन और क्रूर कार्यों से इतना अधिक निराश हुआ कि उसने बाद में मरणासन्न पिता के सिंहासन के लिए मनोनयन के प्रस्ताव को अस्वीकार कर दिया। बलबन का मूल्यांकन डॉक्टर ए एल श्रीवास्तव ने बलबन के मुख्यतः दो दोष बताए हैं। पहला, वो धर्मांध था और अपनी बहुसंख्यक प्रजा के प्रति उसका व्यवहार असहिष्णुतापूर्ण था और दूसरा, उसमें रचनात्मक प्रतिभा का अभाव था। बलबन की सबसे अधिक दुर्बलताएँ प्रोफेसर के ए निज़ामी ने बताई है। ये उसे राज्य में शांति और व्यवस्था करने का श्रेय तो प्रदान करते हैं, लेकिन कई बातों में उनकी असफलताओं की ओर स्पष्ट संकेत भी करते हैं। वो लिखते हैं कि बलबन की तुर्कों की श्रेष्ठता को स्पष्ट रखने की नीति ने लाभ के स्थान पर हानि अधिक पहुंचाई। इसके अलावा बलबन की सबसे बड़ी असफलता उसकी सेना के विषय में थी। लखनौती के विद्रोह को दबाने से छः वर्ष लगे थे। राजपूत शासकों के विरुद्ध वो कोई कदम नहीं उठा सका। लेकिन तब भी बलबन को एक योग्य शासक माना गया है। इल्तुतमिश के दुर्बल उत्तराधिकारियों के समय उत्पन्न हुई अराजकता के दूर करने का श्रेय बलबन को था। अगर आप इल्तुतमिश के बारे में नहीं जानते हैं और इसके बारे में डिटेल जानना चाहते हैं और इसके बारे में जो भी हिस्ट्री में इम्पोर्टेंट क्वेश्चन एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं तो आप मेरे चैनल पे वो देख सकते हैं। पूरी डिटेल वीडियो पड़ी हुई है उस पर प्लेलिस्ट में, तो आप जाइए उसको भी देखिए, बहुत अच्छी वीडियो है। तो प्रोफेसर त्रिपाठी ने ये लिखा है, जैसे उसकी संप्रभुता की धारणा सम्मान, शक्ति और न्याय पर आधारित थी। डॉक्टर ए वी पांडे ने भी लिखा है, यदि हम बलबन के कार्य को एक शब्द में व्यक्त करना चाहें तो वो शब्द है सुदृढ़ीकरण। यहाँ उसकी नीति का मंत्र था। सुल्तानों और तुर्की गुलाम सरदारों के संघर्ष और सुल्तान की प्रतिष्ठा को समाप्त किए जाने के लिए बलबन दोषी नहीं था। उसके राजनीतिक मंच पर आने से पहले वो संघर्ष आरंभ हो चुका था। उसने धीरे धीरे उन परिस्थितियों का लाभ अपने वंश के हित के लिए उठाया। ये अन्य बात है, एक बार सुल्तान बनने के बाद उसने सुल्तान की प्रतिष्ठा को फिर से स्थापित किया। ये उसकी महान सफलता थी।
Professor A B M Habibullah ने लिखा है कि बलबन का एकमात्र और महानतम कार्य राज्य में सल्तनत बादशाहत को फिर से श्रेष्ठतम स्थान प्रदान करना था। इस क्षेत्र में उसने कुतुबुद्दीन ऐबक को और इल्तुतमिश द्वारा शुरू किए गए कार्य की पूर्ति की। इल्तुतमिश ने सुल्तान के पद को स्थापित किया था, लेकिन उसकी शक्ति तुर्की गुलाम सरदारों की शक्ति पर आश्रित थी। बलबन ने इस दुर्बलता को नष्ट करने में सफलता प्राप्त की।